हेलो एब्रिवन, वेलकम बैक टो आवर चैनल पियनेस एजूकेशन आप सभी को एक नई अपडेट देनी थी जो कि SSC CPU से रिलेटेड है यहाँ पर जो SSC CPU का आपका इजाम होना है अक्टूबर में उसका यहाँ पर आप देख सकते हैं कि KKR रिजन का है यहाँ पर आपको अप्लिकेशन का मिल जाएगा कि यहाँ पर आपको चेक करने के लिए सबसे पहले SSC KKR.KAR.NIC.IN इस वेबसाइट पर जाने के बाद आप यहाँ पर अपना रेजिस्टेशन नमबर और डेट ओफ बर्थ डाल कर चेक कर सकते हैं यहाँ पर फिर आप क्लिक करेंगे और चेक अप्लिकेशन और स्टेटस पर क्लिक करेंगे तो आपको चेक हो जाएगा या फिर अगर आपको registration number याद नहीं है, तो यहाँ पर आप अपना name डाल सकते हैं, ठीक है, name के बाद यहाँ पर आपको fathers name डालना है, और यहाँ पर आपका date of birth डाल कर भी आप search कर सकते हैं, तो आपका application का status जो है, वाँ चेक हो जाएगा, ठीक है, यहाँ एक update थी, जो कि CPU से related है, इसके बाद और सारे zone का आपको दीरे-दीरे देखने को मिलेगा, जैसे कि अभी KKR करनाटक केरल रीजन का आया है, उसके बाद आपका eastern zone, northern zone, southern zone, सभी zone का बाड़ी-बाड़ी से आपक application status देखने को मिल जाएगा, तो जो भी candidate करनाटक केरल रीजन से है, वो अपना application status इस तरह से आप चेक कर सकते हैं, जो कि आपका इजाम इसी मन्त, यानि कि next मन्त October में होने वाला है, उसका application status यहाँ से सकते हैं, I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा, thank you for our video, मिलते हैं आपसे next video में